प्लस के सीरियल gum hai में आप देखने वाले हैं कि ईशान के मना करने के बाद भी Savi दुल्हन के रूप में तैयार होकर नीचे आ जाती है। Savi bawar Patil को कहती है कि मैं तुमसे शादी करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन इस पर ईशान मना करता है तो Savi मन में सोचती है कि bawar Patil पूरी तैयारी के साथ आया हुआ है, अगर किसी ने भी थोड़ी सी भी गलती की तो हो सकता है किसी की जान जा सकती है। इसीलिए Savi अपना फैसला बदल लेती है और कहती है कि मैं bawar Patil से शादी करने के लिए तैयार हूँ। जैसे ही bawar Patil के लिए शादी करने के लिए Savi तैयार होती है तो bawar Patil जल्द से जल्द दुल्हन का जोड़ा मंगवाता है, जिसके कारण Savi एग्जाम रूम में जाकर अपने ड्रेस चेंज करती है और उसके बाद वहीं Savi और दुर्वा के बीच में बहस शुरू हो जाती है। तो दुर्वा से Savi कहती है कि अगर तुम अपना दिमाग नहीं लगा सकती तो मुझे लगाने दो, मेरे पास फ़ोन है, यानी कि मेरे बैग में मोबाइल है और मैं अभी पुलिस को इन्फॉर्म करके सब कुछ बता देती हूँ। Savi police के पास फ़ोन करने में कामयाब हो जाती है, लेकिन Savi जब तैयार होकर नीचे आने वाली होती है तो उससे पहले ही एक ब्लास्ट हो जाता है। लेकिन इसमें देखना होगा कि किसी को चोट पहुंचती है या नहीं, या फिर हो सकता है कि bawar Patil सबको डराने के लिए ऐसा कर रहा हो। इसी के बीच आप देखने वाले हैं कि ईशा और शांतनु भी नीचे आ गए हैं। जब उन्हें पता चलता है कि अंदर बॉम्ब लगे हुए हैं और ईशान अंदर है तो पूरी तरह से ईशा मैम अपना आपा खो देती हैं और बार बार ईशान ईशान चिल्लाने लगती हैं और कहती हैं कि मुझे अंदर जाना है। इसके बाद bawar Patil राव साहब से कहता है कि आज मेरी शादी है तो शादी से पहले संगीत होता है, तो मैं चाहता हूं कि राव साहब आज आप हमारी शादी में डांस करो। जिसके बाद ईशान और चिन्मय काफ़ी गुस्से में हो जाते हैं और bawar Patil से राव साहब सीधे अक्षरों में कह देता है कि मैं नहीं नाचूंगा, अगर तुझे गोली मारनी है तो बेशक से मार दो। इसके बाद bawar Patil को इतना यकीन हो जाता है कि राव साहब अपनी मौत से नहीं डरने वाला, तो इसीलिए वो चिन्मय और ईशान में से किसी एक को मारने की धमकी देता है। इस पर चिन्मय कहता है कि ईशान, राव साहब आप ईशान को बचा लीजिए क्योंकि ईशान हमेशा परिवार के लिए आगे खड़ा हुआ है। राव साहब अपने बेटों को बचाने के लिए डांस करेंगे।